तो गाइज़ इस वीडियो में हमें ट्रांसलेशन ऑफ अ ट्रायंगल देखना है टू डी ट्रांसफॉर्मेशंस के अंडर। तो हम अपनी फ़ाइल ओपन करेंगे। यहाँ पर मैंने फ़ाइल बना रखी है पहले से, इसे ओपन करता हूँ मैं। और ये हमारा कोड है, इस कोड को हम देखते हैं अब। इसमें मैंने graphics dot H, conio dot H और S T D I O dot H file include कराई है। फिर हमने मेन फंक्शन बनाया है, फिर हमने ग्राफिक्स ड्राइवर और ग्राफिक्स मोड को इनिशियलाइज कर दिया है। फिर हमने कुछ वेरिएबल्स बनाए हैं x one, x two, y one, y two, x three, y three. ये हमारे कोऑर्डिनेट्स होंगे उस ट्रायंगल के जो हम यहाँ पर बनाने वाले हैं। और फिर हमने डी एक्स और डी वाई बनाया है जो हमारे ट्रांसलेटिंग फैक्टर्स हैं एक्स और वाई कोऑर्डिनेट्स में। अब हम नीचे देखेंगे, यहाँ पर हमने ग्राफ को इनिशियलाइज कराया है पहले, उसके बाद हमने प्रिंट कराया है ट्रांसलेशन ऑफ अ ट्रायंगल। फिर हम हमारे यूज़र से कोऑर्डिनेट्स एंटर करवाएंगे, coordinates of A, coordinates of B और कोऑर्डिनेट्स ऑफ सी एंटर कराएंगे स्कैन एफ और प्रिंट एफ का यूज़ करके। उसके बाद हमने तीन लाइन बनाई है। ये तीनों लाइन हम वैसे बनाएंगे कि वो लाइंस मिलके ए, बी और सी पे इंटरसेक्ट करे और एक ट्रायंगल बना दे ए बी सी। फिर हम यहाँ पर ट्रांसलेटिंग फैक्टर एंटर कराएंगे एक्स और वाई कोऑर्डिनेट्स के लिए। फिर यहाँ पर हम फिर से लाइन बनाएंगे और ये ट्रांसफॉर्मेशन के बाद हमारी लाइन बनने वाली है। और हम इस लाइन में सारे जितने भी फैक्टर्स हैं, जितने भी कोऑर्डिनेट्स हैं, वहाँ पर हम डी एक्स और डी वाई को ऐड कर देंगे। वाई के जो कोऑर्डिनेट्स हैं वहाँ पर डी वाई ऐड होगा और एक्स के जो कोऑर्डिनेट्स हैं वहाँ डी एक्स ऐड होगा और हमारा जो फिगर है वो ट्रांसलेट हो जाएगा। और उसके बाद हमने गेट सी एच फंक्शन यूज़ किया है और फिर हमने ग्राफ को क्लोज कर दिया है। अब हम इसे कंपाइल करते हैं तो हमारा कोई एरर नहीं आया है। तो अब हम इसे रन करके देखते हैं। गाइस यहाँ पर आउटपुट विंडो आ गई है ट्रांसलेशन ऑफ ट्रायंगल, और ये हमसे कोऑर्डिनेट्स ऑफ ए मांग रहा है तो हम यहाँ पर 200 और 300 डाल देते हैं। अब हम कोऑर्डिनेट्स ऑफ बी 200 और 200 डाल देते हैं। अब कोऑर्डिनेट्स ऑफ सी हम 120 और 140 डालेंगे। तो हमारा ये ट्रायंगल तो बन गया है। अब ये हमसे ट्रांसलेटिंग फैक्टर मांग रहा है, उसके बाद ये हमारा ट्रांसलेशन करके दिखा देगा। तो हम x की वैल्यू डालते हैं 50 और हम y की भी 50 डाल देते हैं, तो ये हमारा ट्रांसलेशन हो जाएगा। तो गाइज़ ये था हमारा टू डी ट्रांसफॉर्मेशन और इस टू डी ट्रांसफॉर्मेशन में हमने ट्रांसलेशन करके देखा है। मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको रोटेशन बताऊंगा और उसकी नेक्स्ट वीडियो में आपको स्केलिंग बताऊंगा। तो गाइज़ इस वीडियो के लिए इतना ही। Thank you. Please like and subscribe to codes dot soabism.